नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार swadhyay shri में। कल हमने जो आपका शुरुआत अध्याय जो आपका चैप्टर शुरू किया था वो आपका हमने उत्तर प्रदेश का सामान्य परिचय हमने शुरुआत की थी। उत्तर प्रदेश के बारे में हम जान रहे थे। कल ने हमने कल हमने जो टॉपिक शुरू कर दिया था, मैं आशा करता हूं कि आप लोगों ने अच्छे से समझने की कोशिश की होगी, नोट्स बनाए होंगे और आपको समझ में आया होगा। आज हम देखते हैं जितना हमने कल पढ़ लिया था यूपी के बारे में। हमने कल देखा था कि इसका नाम यूपी कैसे हुआ, उत्तर प्रदेश सॉरी यूपी या उत्तर उत्तर प्रदेश कैसे हुआ, कब हुआ और कब इसका नामकरण हुआ, कब इसका पुनर्गठन हुआ था, कब इसका पुनर्गठन कब इसका पुनर्गठन हुआ था। ठीक है, ये सब कुछ हमने देख लिया ना कि उत्तर प्रदेश का जो पुनर्गठन हुआ था 24 जनवरी 1950 को ही उत्तर प्रदेश का नाम, उत्तर प्रदेश का नाम सॉरी संयुक्त संयुक्त प्रांत का नाम क्या रखा गया था, संयुक्त प्रांत का संयुक्त प्रांत का नाम रखा गया आपका, संयुक्त प्रांत का नाम रखा गया यूपी। क्या रखा गया? संयुक्त प्रांत का नाम आपका यूपी रख दिया गया था, उत्तर प्रदेश रख दिया गया था। और इसका जो पुनर्गठन किया गया था, यूपी का जो पुनर्गठन हुआ था एक नवंबर एक नवंबर एक नवंबर 1956 को हुआ था। भाषा के आधार पर जो सभी हर एक राज्य का पुनर्गठन किया गया था वो एक नवंबर 1956 को किया गया था, 1956 को किया गया था। ये हमने कल कंप्लीट कर लिया था और आज हम इससे आगे शुरू करते हैं। अच्छे से समझने की कोशिश करना, जितना हमने कल पढ़ लिया था। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना था? चौबीस जीरो नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर था। कितना? चौबीस जीरो नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। क्या वर्ग किलोमीटर यूपी का क्षेत्रफल था। क्या था? यूपी का क्षेत्रफल था। ठीक है, ये आपने नोट कर लिया होगा कल अच्छे से। यूपी या फिर हम बोल सकते हैं उत्तर प्रदेश। पहले यूपी और दिल्ली एक ही प्रेसिडेंसी का भाग हुआ करते थे। क्या? यूपी और दिल्ली एक ही प्रेसिडेंसी का भाग हुआ करते थे, लेकिन बाद में सॉरी यूपी और प्रेसिडेंट यूपी और दिल्ली जब एक ही प्रेसिडेंसी का भाग हुआ करते थे उस टाइम जो यूपी का क्षेत्र अवध है वो उस टाइम एक स्वतंत्र रियासत हुआ करती थी और जिसके अंतिम राजा थे वाजिद अली शाह। कौन थे? वाजिद अली शाह। कल मैंने आपको ये बताया था। और वाजिद अली शाह वही थे जिसने वाजिद अली शाह जिसने कथक को प्रमोट किया था। वाजिद अली शाह, वाजिद अली शाह अंतिम नवाब हुआ करते थे, जिसके राज्य हड़प नीति के द्वारा लॉर्ड डलहौजी के द्वारा अवध को कुप्रशासन के आधार कर आधार पर अंग्रेजी हुकूमत या ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था। अब हम देखते हैं यूपी का जो विभाजन हुआ था, यूपी का जो विभाजन हुआ था वो हुआ था 9 नवंबर, यूपी का जो विभाजन हुआ था 9 नवंबर 2000 को। यूपी का जो विभाजन हुआ था वो हुआ था 9 नवंबर 2000 को। क्या? 9 नवंबर 2000 को यूपी का विभाजन हुआ था, जिसमें तेरह जिले, तेरह जिले या फिर कह सकते हैं दो मंडल के साथ यूपी का जो पहाड़ी क्षेत्र था, यूपी का पहाड़ी क्षेत्र, यूपी का पहाड़ी क्षेत्र उत्तराखंड के नाम से अलग कर दिया गया। क्या नाम रखा गया? उत्तराखंड। उत्तराखंड पहले इसे उत्तरांचल के नाम से जाना जाता था, लेकिन जब इसे 9 नवंबर 2000 को यूपी से अलग किया गया, जो यूपी से अलग किया गया, यूपी का जो क्षेत्रफल था, यूपी, अगर यूपी की बात करते हैं हम, कुछ यूपी का मैप शायद कुछ ऐसा बनेगा, कुछ ऐसा यूपी का मैप होगा। एक मिनट बच्चों, थोड़ा सा मैं आपको मैप कंफर्म कर देता हूँ कि यूपी का मैप किस तरह से होगा, वो हमें देखना चाहिए। ठीक है, तो यूपी का जो मैप है, यूपी का मैप कुछ इसी तरह से बना हुआ है। और यूपी के मैप में <clears throat> यूपी का मैप ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये सॉरी, ये यहाँ पे, ये वाला जो क्षेत्र है, ये यहाँ पे हिमाचल प्रदेश आ जाएगा, ये, ये हो गया उत्तराखंड। उत्तराखंड का जो क्षेत्र है ये यूपी का पहाड़ी क्षेत्र था, और यूपी का पहाड़ी क्षेत्र तेरह जिले, लगभग तेरह जिले, तेरह जिले या फिर आप बोल सकते हो कि लगभग दो मंडल को अलग करके यू एक नया राज्य बनाया गया, जिसका नाम रखा गया उत्तराखंड। क्या नाम रखा गया? उत्तराखंड इसका नाम रख दिया गया, जो दो नौ नवंबर दो हज़ार को क्या नाम रखा गया? उत्तराखंड। ठीक है, लगभग दो मंडल तेरह जिले, कितने? तेरह जिले। 9 नवंबर को यूपी का विभाजन कर दिया गया। क्या कर दिया गया? यूपी का विभाजन 9 नवंबर 2000 को कर दिया गया। क्या कर दिया गया? यूपी का विभाजन कर दिया गया। अब हम देखते हैं यूपी के बारे में कुछ अच्छी सी जानकारी जो हमें होनी चाहिए। यूपी में कितने जिले हैं? यूपी में 75 जिले हैं। कितने? 75 जिले हैं। यूपी में कितने ज़िले हैं? जो आपसे पेपर में पूछा जाता है कि यूपी में कितने ज़िले हैं, तो यूपी में 75 ज़िले हैं। कितने हैं? 75 ज़िले हैं। ठीक है, यूपी में 75 ज़िले हैं, 18 मंडल है, 350 तहसील है। यूपी में 18 ज़िले हैं, 18 मंडल है, 350 तहसील है, 17 नगर निगम है, एक सौ अट्ठानवे नगर पालिका है, एक सौ अट्ठानवे नगर पालिका है और लगभग चार सौ बाईस, चार सौ बाईस शायद चार सौ बाईस आपकी, मैं इसे कंफर्म कर दूंगा, चार सौ बाईस आपके नगर पंचायत है, नगर पंचायत है। अगर बात करते हैं हम आपका लगभग उनसठ हज़ार जीरो तिहत्तर, उनसठ हज़ार तिहत्तर कितने, उनसठ हज़ार, उनसठ हज़ार तिहत्तर ग्राम पंचायत है। कितनी ग्राम पंचायत है? ठीक है। यूपी में पिछहत्तर जिले हैं, यूपी में लगभग पिछहत्तर जिले, यूपी में लगभग नहीं सॉरी, यूपी में, यूपी में पिछहत्तर जिले हैं। यूपी में कितने जिले हैं? यूपी में पिछहत्तर जिले हैं, अट्ठारह मंडल है, तीन सौ पचास तहसील है, सत्रह नगर निगम है, एक सौ अट्ठानवे नगर पालिका है, चार सौ बाईस नगर पंचायत है, चार सौ बाईस नगर पंचायत है और उनसठ हज़ार जीरो, उनसठ, उनसठ हज़ार तिहत्तर, उनसठ हज़ार तिहत्तर ग्राम पंचायत है। ठीक है। और आठ सौ बाईस कितने, आठ सौ पच्चीस, शायद आठ सौ पच्चीस विकास खंड है। कितने विकास खंड है? कितने? आठ सौ पच्चीस यूपी में लगभग विकास खंड है। कितने? आठ सौ पच्चीस। ठीक है, कितने हैं? आठ सौ पच्चीस यूपी में विकास खंड है। कितने? आठ सौ पच्चीस। इसे आप चार सौ बाईस नहीं है, चार सौ उनतालीस है। कितना है ये? चार सौ उनतालीस है। मैंने कहा था कि ये शायद कुछ गड़बड़ हो सकता है तो कंफर्म कर लेता हूँ। यूपी में पिछहत्तर जिले हैं, अठारह मंडल है, तीन सौ पचास तहसील है, नगर निगम है सत्रह, एक सौ अट्ठानवे नगर पालिका है, चार सौ उनतालीस नगर पंचायत है और पाँच, ओ, सॉरी, उनसठ हज़ार जीरो तिहत्तर, उनसठ हज़ार तिहत्तर बोलते हैं इसको, जीरो नहीं बोलना, ये बस याद करा हुआ है। उनसठ हज़ार तिहत्तर नगर पंचायत है और आठ सौ बाईस विकास खंड है। कितने? आठ सौ बाईस विकास खंड है, जिसमें से सबसे नया जो मंडल है वो है अलीगढ़। क्या है? अलीगढ़। अलीगढ़ यूपी का अट्ठारहवां मंडल है। यूपी का अट्ठारहवां मंडल का क्या नाम है? यूपी का अट्ठारहवां मंडल है अलीगढ़। क्या हुआ? यूपी का जो अट्ठारहवां मंडल है वो है अलीगढ़। क्या है? अलीगढ़। अगर हम बात करते हैं यूपी के अक्षांश विस्तार की, यूपी का जो अक्षांश विस्तार है ये आप लोगों ने नोट कर लिया होगा ना, इसको थोड़ा विस्तार से देखेंगे बाद में, ये आपके लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है कि कितने जिले हैं, ये सब कुछ आपसे पूछा जाता है। यूपी के अगर अक्षांश विस्तार की बात करते हैं तो यूपी का जो अक्षांश विस्तार है, ठीक है, यूपी का जो अक्षांश विस्तार है वो कितना है? यूपी का अक्षांश विस्तार है तेईस डिग्री, कितना? तेईस डिग्री बावन मिनट, तेईस डिग्री बावन मिनट, कितना? तेईस डिग्री बावन मिनट से तीस डिग्री चौबीस मिनट उत्तरी अक्षांश।
तेईस डिग्री बावन मिनट से तेईस डिग्री बावन मिनट से तीस डिग्री चौबीस मिनट, कितना? चौबीस मिनट, चौबीस मिनट, तीस डिग्री चौबीस मिनट उत्तरी अक्षांश तक यूपी का विस्तार, यूपी का जो विस्तार है वो है। ठीक है, अगर बात करते हैं हम आपके सतहत्तर डिग्री, कितना? सतहत्तर डिग्री पाँच मिनट, सतहत्तर डिग्री पाँच मिनट से लगभग चौरासी डिग्री, कितना? चौरासी डिग्री अड़तीस मिनट, कितना? चौरासी डिग्री अड़तीस मिनट पूर्वी देशांतर, क्या हुआ? पूर्वी देशांतर तक यूपी फैला हुआ है। यूपी का जो अक्षांश विस्तार है वो कितना है? यूपी का जो अक्षांश विस्तार है वो है आपका तेईस डिग्री बावन मिनट से तीस डिग्री चौबीस मिनट उत्तरी अक्षांश तक फैला हुआ है। अगर बात करते हैं हम देशांतरीय विस्तार की तो सतहत्तर डिग्री पाँच मिनट से चौरासी डिग्री लगभग पूर्वी देशांतर, चौरासी डिग्री अड़तीस मिनट पूर्वी देशांतर यूपी का अक्षांश और देशांतरीय विस्तार है। यूपी का अक्षांश और देशांतरीय विस्तार है। ठीक है, अब ये आपको नहीं, आपने नोट कर लिया होगा ना ये कि यूपी का जो आपका अक्षांश विस्तार है वो तेईस डिग्री बावन मिनट से तीस डिग्री चौबीस मिनट तक फैला हुआ है। अगर बात करते हैं देशांतरीय विस्तार की तो सतहत्तर डिग्री पाँच मिनट से आपका चौरासी डिग्री अड़तीस मिनट पूर्वी देशांतर की देशांतर तक यूपी का देशांतरीय विस्तार है। ठीक है, अब हम देखते हैं, हमने कल यूपी की जो राजधानी थी, यूपी का नामकरण था, वो सब कुछ हमने देख लिया था, वो सब कुछ हमारा कंप्लीट हो चुका था। ये सब कुछ यूपी का क्षेत्रफल भी हमारा कंप्लीट हो चुका था। भारत के क्षेत्रफल का सात पॉइंट तैंतीस परसेंट, सात पॉइंट तैंतीस परसेंट कुल भाग घिरे हुए है। और मैंने आपको बताया था कि यूपी चौथे नंबर का सबसे बड़ा राज्य है, जिसमें पहले नंबर पर था राजस्थान, क्या था? पहले नंबर पर राजस्थान था, दूसरे नंबर पर एमपी था, तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र था, महाराष्ट्र, और चौथे नंबर पर आपका यूपी था। क्या था? यूपी। अगर ये जनसंख्या की बात करते तो पहले नंबर पर यूपी होता, लेकिन क्षेत्रफल के क्रम में यूपी का भारत में चौथा स्थान है। ये सब कुछ हमारा कल कंप्लीट हो चुका था। ठीक है, यूपी कितने राज्यों से सीमा साझा करता है? यूपी भारत का एकमात्र राज्य है जो सबसे ज़्यादा राज्यों के साथ सीमा कर, साझा करता है। यूपी भारत का एक ऐसा राज्य है जो सबसे ज़्यादा राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। यूपी कुल आठ राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। यूपी यूपी आठ राज्यों के साथ, कितना? आठ राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, सीमा लगाता है, सीमा साझा करता है। यूपी आठ राज्यों के साथ सीमा साझा करता है और प्लस एक UT, union territory, union territory अर्थात केंद्र शासित प्रदेश। केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है आपका? दिल्ली।
यूपी आठ राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। किसके साथ? यूपी आठ राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, जिसमें से आपका क्या है, आपका एक तो है आपका आठ राज्यों में आपका जो आठ राज्य है वो आपको अच्छे से कराए जाएंगे, और एक है आपका यूटी अर्थात दिल्ली। तो कुल मिलाकर यूपी नौ राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, कुल नौ राज्यों के साथ, कुल नौ राज्यों के साथ, राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। तो यूपी कितने राज्यों के साथ सीमा साझा करता है? यूपी कुल नौ राज्यों के साथ। भाई देखिए इसमें से आठ राज्य है, अगर आपसे पेपर में पूछा जाता है स्पेशल राज्य है तो आठ राज्य और एक यूटी। और यूपी सीमा साझा किसके साथ, कितने के साथ करता है उसमें नहीं दिया तो उसमें आपको सीधा नौ राज्यों के साथ, कितना, कुल नौ के साथ सीमा साझा करता है ना भाई। आपके आठ राज्य हो गए और एक यूटी हो गया। अब हम देखते हैं यूपी का मैप, अच्छे से हम इसे कवर करने की कोशिश करेंगे आज। ये आप लोगों ने देख लिया कि यूपी कितने राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। शायद थोड़ा नीचे चला जाएगा, इसमें को मैं ऊपर लिख ऊपर बनाता हूँ थोड़ा, मैं इसको रब कर देता हूँ थोड़ा, मैप से थोड़ा आसान होगा समझना। ये आपकी समझ में आ गए ना कि यूपी कितने राज्यों के साथ, आठ प्लस एक के साथ सीमा साझा करता है। कितनों के साथ? आठ प्लस एक के साथ। कितनों के साथ सीमा, मैं लिख देता हूँ कि सीमा आठ प्लस एक के साथ, किसके? आठ प्लस एक के साथ सीमा साझा करता है। अब यूपी का मैप बनाते हैं ताकि अच्छे से आपको समझ में आ सके। ठीक है, ठीक है, अब ठीक है। यूपी का जो आपने बताया, बताया था कि अक्षांश विस्तार, अक्षांश विस्तार और आपका देशांतरीय विस्तार मैंने आपको बता दिया था कि यूपी का जो अक्षांश विस्तार है वो तेईस डिग्री बावन मिनट से तीस डिग्री चौबीस मिनट उत्तरी अक्षांश तक फैला हुआ है और ये स्वतंत्र डिग्री पाँच मिनट से स्वतंत्र डिग्री पाँच मिनट से चौरासी डिग्री अड़तीस मिनट पूर्वी देशांतर तक फैला हुआ है। ठीक है, अब हम देखते हैं यूपी आठ राज्यों और एक यूटी के साथ सीमा साझा करता है। कितना? आठ राज्यों और एक यूटी के साथ सीमा साझा करता है, जिसमें से आपका बिहार, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, अगर मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ छत्तीस और गढ़, ठीक है, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, क्या हो गया, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, यहाँ पे वो आपका एमपी, यहाँ पे आपका राजस्थान, चलेगा राजस्थान, ठीक है, हरियाणा, आपका हिमाचल, आपका यूके, उत्तराखंड, और अंतर्राष्ट्रीय सीमा एक नेपाल के साथ। किसके साथ? नेपाल के साथ। तो यूपी किस किस के साथ सीमा साझा करता है? यूपी सीमा साझा करता है आपका, <clears throat> यूपी जो सीमा साझा करता है वो करता है आपके, आपके उत्तराखंड के साथ, यहाँ से लीजिए बिहार के साथ, झारखंड, छत्तीसगढ़, एमपी, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और नेपाल। अगर अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा, अंतर्राष्ट्रीय सीमा एक के साथ। यूपी एक एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, वो है नेपाल। नेपाल बस एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है नेपाल के साथ, अन्य किसी के साथ भी यूपी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करता है। अब हम देखते हैं कितने हो गए आपके ये, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा, ठीक है, ये अलग हो गई। तो आठ राज्य कितने हो गए? आठ, और एक हो गई आपकी दिल्ली। क्या हो गई? दिल्ली। दिल्ली क्या है? यूटी। क्या है? यूटी। मैंने बताया था आठ राज्यों और एक यूटी के साथ सीमा साझा करता है। अब हम देखते हैं बिहार किस किस के साथ सीमा साझा करता है। <clears throat> महाराजगंज, क्या? महाराजगंज, कुशीनगर, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, चंदौली के बाद आपका सोनभद्र, ठीक है। तो यूपी बिहार किस किस के साथ, यूपी के वे जिले, यूपी के वे जिले जो बिहार के साथ सीमा साझा करते हैं आपके महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र। अब झारखंड के साथ की अगर हम बात करते हैं तो झारखंड के साथ सीमा साझा करता है आपका क्या? झारखंड के साथ सीमा साझा करता है आपका, आपका झारखंड के साथ सोनभद्र, और छत्तीसगढ़ करता है वो भी सोनभद्र के साथ सीमा साझा करता है। अब बात करते हैं एमपी की, तो एमपी के साथ यूपी सबसे ज़्यादा सीमा साझा करता है। यूपी सबसे, यूपी के सबसे ज़्यादा ज़िले एमपी के साथ सीमा साझा करते हैं। अब देखते हैं हम आपके इसमें आपका है सोनभद्र, ये हो गया आपका यहाँ पे मिर्ज़ापुर, क्या हुआ? सोनभद्र हुआ, मिर्जापुर हुआ, आपका प्रयागराज, चित्रकूट, बांदा, बांदा, बांदा के बाद यहाँ पे महोबा। क्या हुआ आपका? मिर्जापुर, मिर्जापुर, प्रयागराज, चित्रकूट, बांदा, बांदा के बाद आपका महोबा, महो, महोबा, महोबा के बाद आपका हो गया महोबा के ऊपर हमीरपुर, जो किसी के साथ सीमा साझा नहीं करता है। क्या हुआ? महोबा, महोबा के बाद यहाँ पे हो गया ये आपका, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लीजिए, कोई बात नहीं, महोबा हो गया ये सारा। क्या हो गया? महोबा। यहाँ पे क्या हुआ ये ललितपुर, ललितपुर, ललितपुर के ऊपर यहाँ पे क्या है आपका, शायद हम थोड़ा सा ज़्यादा ऊपर चले गए हैं। ललितपुर के बाद ललितपुर, ललितपुर के बाद झांसी, झांसी के बाद आपका, झांसी के बाद होगा आपका शायद झांसी के बाद होगा मथुरा, और मथुरा के ऊपर होगा आपका क्या? आगरा। झांसी के ऊपर जालौन, झांसी, ये हो गया आपका जालौन, जालौन, यहाँ पे हो गया आपका आ, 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 मथुरा, और ये हो गया आगरा। ठीक है, अब राजस्थान दिल्ली को थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, हरियाणा, ठीक है, दिल्ली कर देते हैं यहाँ पे दिल्ली। क्या हुआ? दिल्ली। यहाँ पे क्या हुआ आपका? राजस्थान। ठीक है, क्या हुआ? ये हो गया आपका राजस्थान। तो एमपी के साथ सा-, सी-, सीमा साझा करने वाले हुए आपके, आपके क्या क्या हो गए? एमपी के साथ हो गए आपके ललितपुर, झांसी, जालौन, यहाँ पे आगरा और यहाँ पे मथुरा। क्या? आगरा, और ये हो गया मथुरा। ठीक है, क्या हो गया? मथुरा। अब देखिए आपके, अ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और एक और रह गया जिसका नाम है इटावा। क्या हुआ? इटावा। वो लगभग यहाँ पे आएगा, कहीं पे आगरा उसके बीच में आएगा, यहाँ पे ये इटावा आ जाएगा, इटावा। और मथुरा सीमा साझा करता है इधर हरियाणा के साथ और इधर राजस्थान के साथ। राजस्थान के साथ सीमा साझा करने वाले हैं आगरा और बस मथुरा। और इससे आगे ये एमपी है सारा। आ-, आगरा जो है वो एमपी के साथ भी सीमा साझा करता है और राजस्थान के साथ भी सीमा साझा करता है। क्या करता है? आगरा जो है वो मथुरा, सॉरी आगरा जो है राजस्थान के साथ भी सीमा साझा करता है और किसके साथ? आपके एमपी के साथ भी सीमा साझा करता है। इसी प्रकार मथुरा, मथुरा आपका सीमा साझा करता है किसके साथ? हरियाणा के साथ और राजस्थान के साथ। किसके? हरियाणा के साथ और राजस्थान के साथ। मेरा यहाँ आप, मैं थोड़ा इसको बड़ा बना तो नहीं आप लोग बोलोगे कि सर ने अच्छे से नहीं बताया। ये हो गया आपका झांसी, जालौन झांसी, यहाँ पे हो गया इटावा, ठीक है इटावा, यहाँ पे हो गया आपका आगरा, और ये हो गया आपका सॉरी आगरा के ऊपर क्या था ये, ये मथुरा, क्या मथुरा हो गया, मथुरा। अब इसको कर देते हैं आगरा, ठीक है, यहाँ पे राजस्थान हो गया और ये हो गया आपका मथुरा, ठीक है। तो आगरा दो राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, आगरा राजस्थान के साथ भी करता है और आपका किसके साथ करता है, आपका एमपी के साथ भी करता है। उसी प्रकार राजस्थान से सिर्फ दो जिले लगे हैं, आगरा और मथुरा। तो मथुरा हरियाणा के साथ भी करता है और किसके साथ करता है, राजस्थान के साथ भी करता है। ऊपर की अगर बात करते हैं तो ये सहारनपुर, सहारनपुर, सहारनपुर से आए गए हैं, सहारनपुर से शामली, शामली से आपका बागपत, बागपत से आपका गाजियाबाद, गाजियाबाद से आपका गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद से गौतम बुद्ध नगर और गौतम बुद्ध नगर से मथुरा, गौतम बुद्ध नगर और मथुरा, क्या हो गया, गौतम बुद्ध नगर और मथुरा, ठीक है। क्या हो गया, दिल्ली। आपका थोड़ा सा बोर्ड चेंज करना पड़ेगा हमें, दिल्ली, ठीक है, दिल्ली, क्या हो गया, दिल्ली, गौतम बुद्ध नगर और गौतम बुद्ध नगर के नीचे यहाँ पे अलीगढ़, क्या हुआ, अलीगढ़, ठीक है। अब देखते हैं हम, अब देखिए आप लोग किसके साथ कौन सा सीमा साझा करता है, अच्छे से ध्यान से देखिए। अब देखिए आपका यहाँ से देखते हैं हम बिहार से, बिहार में महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र। और अगर बात करें झारखंड के साथ, तो झारखंड के साथ सीमा साझा करता है एकमात्र जिला सोनभद्र। अगर बात करते हैं छत्तीसगढ़ की, छत्तीसगढ़ के साथ सीमा साझा करता है एक जिला आपका सोनभद्र। एमपी के साथ सीमा साझा करने वाले कौन कौन से हैं, तो एमपी के साथ सीमा साझा करने वाले हैं सोनभद्र, मिर्जापुर, प्रयागराज, चित्रकूट, बांदा, महोबा, ठीक है, ललितपुर, झांसी, जालौन, इटावा, आगरा, ठीक है, यहाँ तक हो गए एमपी के साथ। एमपी के साथ कितने जिले हुए, ग्यारह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, कितने, ग्यारह, ग्यारह जिले एमपी के साथ, सबसे ज़्यादा एमपी के साथ सीमा साझा करता है यूपी, ठीक है, हो गया क्या एमपी दोस्तों। अब बात करते हैं राजस्थान के सीमा, राजस्थान के साथ सीमा साझा करने वाले कौन कौन से हैं। राजस्थान के साथ सीमा साझा करने वाले हैं आपके आगरा और मथुरा। कौन कौन से, आगरा और मथुरा। कौन से हो गए, आगरा और मथुरा, आगरा और मथुरा। अब बात करते हैं हरियाणा के साथ। हरियाणा के साथ हुए सहारनपुर, शामली, बागपत, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर और अलीगढ़। शाम सहारनपुर, शामली, बागपत, सहारनपुर, शामली, बागपत, सॉरी बागपत, गाजी गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर और अलीगढ़। क्या हो गया, अलीगढ़। सहारनपुर के साथ सीमा साझा करता है हिमाचल प्रदेश। कौन, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश एकमात्र सबसे छोटी सीमा साझा करता है। सबसे छोटी जो सीमा साझा करता है वो सहारनपुर के साथ करता है। कौन, सहारनपुर के साथ सीमा साझा करता, सॉरी सबसे छोटी सीमा यूपी का जिला जो सबसे छोटी सीमा साझा करता है वो कौन सा है, वो है आपका सहारनपुर। कौन सा, सहारनपुर। कौन सा हुआ, सहारनपुर, ठीक है। अब हम देखते हैं यूके के साथ, यूके के साथ देखते हैं, ये हो गया आपका मुजफ्फरनगर।
क्या हुआ? ये हो गया आपका मुजफ्फरनगर, ये हो गया मुजफ्फरनगर से आगे यूके के साथ सीमा साझा करेगा बिजनौर, जहां से गंगा, बिजनौर, ठीक है, बिजनौर हो गया जहां से गंगा प्रवेश करती है। क्या प्रवेश करती है? जहां से गंगा प्रवेश करती है। क्या करती है? गंगा प्रवेश करती है। अब बात करते हैं बिजनौर के बाद रामपुर, क्या हुआ? मुरादाबाद, मुरादाबाद, और मुरादाबाद के बाद रामपुर, रामपुर के बाद आपका <clears throat> बरेली। अब देखिए आपका यूके के साथ सीमा साझा करने वाला है सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरनगर के बाद बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बले, बरेली और पीलीभीत। क्या हुआ? पीलीभीत, पीलीभीत। क्या हुआ? पीलीभीत। क्या हुआ? पीलीभीत। ठीक है, अब यहाँ पे पीलीभीत, पीलीभीत आपकी सीमा साझा करती है नेपाल के साथ भी और आपके यूके के साथ भी। पीलीभीत आपके नेपाल के साथ भी सीमा साझा करती है और यूके के साथ भी सीमा साझा करती है। अब देखिए आपके क्या क्या हो गया यूके के साथ, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली और पीलीभीत। क्या हुआ? पीलीभीत। नेपाल के साथ लगने वाले हो गए आपके, नेपाल के साथ हो गया लखीमपुर खीरी, लखीमपुर खीरी। लखीमपुर खीरी की बात करते हैं तो लखीमपुर खीरी यूपी का सबसे बड़ा क्षेत्रफल रखता है। लखीमपुर खीरी जो खीरी जो जिला है वो सबसे बड़ा जिला, सबसे बड़ा सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल रखता है। अब देखते हैं यहाँ पे आ गया बहराइच, बहराइच, श्रावस्ती और बलरामपुर। क्या हो गया? बलरामपुर। क्या हो गया? ये हो गया आपका बलरामपुर। क्या हुआ? बलरामपुर। बलरामपुर के बाद सिद्धार्थनगर। क्या हुआ? सिद्धार्थनगर, जहां का काला नमक चावल बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। क्या हुआ? काला नमक चावल बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। और महाराजगंज, ये हो गया महाराजगंज। अब ये जो मैंने लाइन खींची है ये लाइन राज्य की सीमा को दर्शा रही है। जैसे अब आपको अच्छे से मैंने इसको लिख दिया है, देखते हैं। महाराजगंज नेपाल के साथ भी सीमा साझा करता है और बिहार के साथ भी सीमा साझा करता है महाराजगंज। अब देखते हैं बिहार के साथ लगे हुए महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र। झारखंड के साथ मात्र एकमात्र जिला जो सीमा साझा करता है सोनभद्र। और छत्तीसगढ़ के साथ भी सोनभद्र। एमपी के साथ लगने वाले ग्यारह जिले सबसे लंबी सीमा एमपी के साथ सीमा साझा करता है यूपी। नोट करिए, ठीक है, ये सब कुछ मुझे आपको अच्छे से नोट करा दूंगा मैं। आप देखिए सोनभद्र, मिर्जापुर, प्रयागराज, चित्रकूट, बांदा, महोबा, ललितपुर। अब एमपी के साथ झांसी, जालौन, इटावा और देखते राजस्थान के साथ आगरा और मथुरा, दिल्ली के साथ, हरियाणा के साथ सहारनपुर, शामली, बागपत, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर और अलीगढ़। दिल्ली के साथ गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर। अगर बात करते हैं हम हरियाणा हिमाचल के साथ, हिमाचल प्रदेश के साथ एकमात्र जिला यूपी का सीमा साझा करता है, वो है आपका क्या? आपका सहारनपुर। एकमात्र जिला जो सीमा साझा करता है सहारनपुर, ठीक है। सहारनपुर हरियाणा के साथ भी, हिमाचल के साथ भी और यूके के साथ भी, लेकिन सबसे छोटी सीमा साझा करता है ये आपका सहारनपुर, यूके के साथ सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, पीलीभीत। और नेपाल के साथ जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो है आपकी लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर और सिद्धार्थनगर। और सिद्धार्थनगर कौन सा है? सिद्धार्थनगर वही है, सिद्धार्थनगर जो है, सिद्धार्थनगर आपका, सिद्धार्थनगर, सिद्धार्थनगर वो है जहाँ का काला नमक चावल प्रसिद्ध है। क्या है? काला नमक चावल प्रसिद्ध है। आज मैंने आपको बता दिया है और कल हम इसको अच्छे से डिफाइन करेंगे। इससे आगे जितना बेस्ट हो सकता है उतना कोशिश करेंगे। एक एक राज्य को अलग अलग लिखेंगे और उसके साथ मिलने वाले राज्य, उसके साथ जो उनसे राज्य सीमा बनाते हैं, जिले सीमा बनाते हैं, उनको भी अलग अलग हम लोग नोट करेंगे। तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे और अगर आपको अच्छी लगे क्लास तो लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों तक पहुँचाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा अपने परिवार को बड़ा करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही रखेंगे दोस्तों, धन्यवाद।